Welcome friends, welcome to my channel. मैं आज आपको सिखाने जा रही हूँ french fries recipe, जो कि हम घर में बनाना ही सीखेंगे। बहुत इजी रेसिपी है। आपको इसके लिए इंग्रेडिएंट्स क्या क्या चाहिए वो बता देती हूँ। कटी हुई आलू लंबी लंबी काट के रखनी है आपको इस तरह से, और हो सके तो इसे थोड़ी देर फ्रिज में भी रख लें हाफ एन आवर कट करने के बाद। आपको चाहिए होगा बेसन थोड़ा सा, कॉर्नफ्लोर चाहिए होगा, मैदा भी आप यूज कर सकते हैं, रिफाइंड ऑयल, हल्दी, नमक और मिर्चा, और मसाला भी यूज कर सकते हैं। अब आपको सबसे पहले क्या करना है, कढ़ाई में तेल गर्म होने को रख देना है। इसे गर्म होने में कम से कम 10 मिनट लगेंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, बैटर तैयार करेंगे french fries के लिए। इसमें हमने सबसे पहले क्या करना है, बेसन हल्का सा और थोड़ी सी कॉर्नफ्लोर या मैदा आप मिक्स कर सकते हैं, मिर्ची, नमक स्वाद अनुसार हल्की सी डाल लें, और हल्दी अगर आप चाहें तो, मैं बिल्कुल चुटकी भर यूज कर रही हूँ। हल्का सा वाटर यूज करके आपको इसे मिक्स करना है इस तरह से। ज्यादा वाटरी नहीं करना है, हल्का हल्का सूखा ही रहने देना है। अगर कम लग रहा हो बेसन और कॉर्नफ्लोर तो थोड़ा और डाल लें और फिर से मिक्स करें। मैंने आपको कहा था ड्राई ही रहने देना है, और मैंने आपको कहा था काट के जो आलू हैं इन्हें फ्रोज जरूर कर लें फ्रिज में हाफ एन आवर के लिए। अच्छे से मिक्स करें। तेल चेक कर लें आपका गर्म हो गया या नहीं। गर्म हो गया है तो उसमें आपने इस तरह से अलग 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 करके ये आलू इस तरह से डाल देने हैं। ध्यान रहे अलग अलग ही डालने हैं आपको, चिपके ना साथ में। बहुत इजी रेसिपी है। गेस्ट आ गए हो अचानक से और आपको कुछ स्नैक्स में बनाना हो तो french fries at home सही बन जाती है। इस तरह से वेट करते हैं इनका गोल्डन ब्राउन होने का।
ये बहुत जल्दी बन जाती है। ये स्पेशलिटी है french fries की। पलट लें इसे आप इस तरह से। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें प्याज, लहसुन, अदरक वगैरह की भी जरूरत नहीं होती है। जैसे ही आपको ब्राउन हो जाएगा इसे सर्व कर सकते हैं। एक और बार टर्न करेंगे। ये देखिए, अब आपके ये लाइट ब्राउन हो चुके हैं, लगभग पक चुके हैं ये। अगर आपको और करारे करने हैं तो और तल सकते हैं। मैं इन्हें सर्व कर ले रही हूँ।
तो हमने सर्व कर ली है french fries, आपकी बिल्कुल तैयार है। आप इसमें चाहें तो चाट मसाला भी मिक्स कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी चाय के साथ या सॉस के साथ खा सकते हैं। तो कैसी लगी आपको हमारी आज की रेसिपी, हमें ज़रूर बताएं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.